हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप लोगों का second class of mock test. ये आप लोगों की सेकंड क्लास होने वाली है मॉक टेस्ट की। जैसा कि मैंने बताया है, अगर आप लोग 100 मॉक टेस्ट कर लेते हो देन डेफिनेटली आप लोग जो है 25 आउट ऑफ 25 स्कोर कर सकते हो। अब जो पहला मॉक टेस्ट करा चुका हूं मैं वो कहाँ देखोगे तो उसका लिंक एक तो आप लोगों को आई बटन पर ऊपर दिख रहा होगा, ठीक है। एंड सेकंड आप लोगों के लिए मैंने Playlist बना दी है, टोटल जो 100 मॉक टेस्ट मैं कराऊंगा उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फटाफट से हम लोग जो है सेकंड मॉक टेस्ट को भी स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब पहले आप लोगों को टेलीग्राम के बारे में बताऊंगा क्योंकि पीडीएफ मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं फर्स्ट मॉक टेस्ट की। अगर आप लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं करी है तो आप लोग टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो। बाकी और जो मॉक टेस्ट होंगे उसका पीडीएफ भी आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलेगा। इन क्लासेस का जो लिंक है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर पहले ही फॉरवर्ड कर दिया जाएगा क्लास से पहले, ठीक है। एंड एक और चीज आप लोगों को बता देता हूं, अगर आप लोगों को पर्सनली कोई डाउट पूछना है, अकेडमिक डाउट हो या फिर आप लोग का और कोई डाउट हो रिलेटेड और मेडिकल फेज टू, ठीक है, या फिर आप लोग का पेपर से रिलेटेड, ठीक है, कोई भी डाउट हो आप लोग जो है टेलीग्राम पर मुझसे पूछ सकते हो। इसका लिंक जो आप लोग का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, चाहो तो डायरेक्ट सर्च करोगे तब भी आप लोग का telegram channel मिल जाएगा, defence competition point. ओके, चलिए अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से हम लोग सेकंड मॉक टेस्ट। पहला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या कहता है क्वेश्चन आप लोगों से, two wave having the intensity in the ratio of nine ratio one produce interference. दो वेव दे रखी है, ठीक है, जिनकी इंटेंसिटी का रेशियो हम लोग को नाइन रेशियो वन दे रखा है, ठीक है, और बोला क्या गया है, जो है प्रोड्यूस कर रहा है इंटरफेरेंस, ठीक है, मतलब व्यतिकरण की घटना आप लोगों का गठित हो रही है। अब क्या बोला गया है, ratio of the maximum to the minimum intensity is equal to maximum intensity और मिनिमम इंटेंसिटी का आप लोगों को रेशियो बताना है। जब हम लोग बात करते हैं आई मैक्स की, तो आई मैक्स क्या होता है आप लोग का, A one plus A two का होल स्क्वायर, ठीक है। और आई मिनिमम की जब हम लोग बात करते हैं तो सिंपली क्या होता है आप लोग का, A one minus A two का होल स्क्वायर। ओके, अब मेरे को इधर जो है एम्पलीट्यूड और चाहिए, ठीक है, मेरे को इंटेंसिटी गिवन है I one by I two equal to क्या दे रखा है, नाइन रेशियो वन के इक्वल, और आप लोगों को पता है I is directly proportional to A square amplitude के स्क्वायर के इक्वल, तो ये किसके इक्वल हो गया, A one by A two, दोनों का square. Okay, it means A one by A two अगर निकालोगे तो इनका रूट लेना पड़ेगा, नाइन का रूट थ्री, वन का रूट वन, तो क्या आ गया आप लोगों का थ्री रेशियो वन के इक्वल। समझ आया कि नहीं? ओके, अब ये हम लोग के पास जो है रेशियो आ गया ए वन और ए टू का। ओके, अब डायरेक्ट आप लोग इधर से निकाल सकते हो, A one equal to three हो जाएगा और ए टू इक्वल टू क्या आ गया आप लोग का, वन आ गया, ठीक है। इतना समझ आया कि नहीं? इधर हम लोगों ने रेशियो निकाला है, ठीक है, और उसको हम लोग डायरेक्ट बोल सकते हैं ए वन आप लोग का तीन हो जाएगा, ए टू आप लोग का एक हो जाएगा, क्योंकि देखो क्या करना है हम लोग को, इधर भी के लेना है हम लोग को, इधर भी के लेना है, ठीक है, तो इधर भी के आएगा और इधर भी के आएगा। जब आप लोग इधर प्लस करोगे, नीचे भी आप लोग का प्लस करोगे, अब आप लोग का जो कॉमन आएगा ऊपर से के स्क्वायर नीचे से के स्क्वायर आएगा तो वो कट जाएगा, इसलिए मैंने डायरेक्ट ले लिया ए वन इक्वल टू आप लोग का थ्री और A two equal to one. ऐसे आप लोग डायरेक्ट नहीं ले सकते हो और कंडीशन में, ठीक है, क्योंकि इधर आप लोग का के ऑलरेडी कट जाएगा, इसलिए मैंने ले लिया है। समझ आ गया कि नहीं, क्यों लिया मैंने डायरेक्ट। तो simply A one plus A two मतलब कि थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर, डिवाइड में क्या आ गया आप लोग का A two, sorry A one minus A two मतलब थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। तो इक्वल टू में क्या आ जाएगा आप लोग का फोर का स्क्वायर करोगे तो सिंपली सिक्सटीन और टू का स्क्वायर करोगे तो फोर, तो आंसर क्या आ गया आप लोग का फोर रेशियो वन के इक्वल। अब देख लो आंसर कौन सा बनना है आप लोग का, सिंपली डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। आप लोग को ऑलरेडी पता है क्लासेस जो आप लोग को प्री रिकॉर्डेड क्लासेस है, पर आप लोग को सेवन ए एम पर ये क्लास जो है लाइव दिख रही होगी अभी अगर आप लोग देख रहे हो तो। अगर आप लोग रिकॉर्डेड देख रहे हो तो ऑलरेडी आप लोग को रिकॉर्डेड दिख रही होगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर, अगर मैं कोई भी क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आता है तो उसका कमेंट लाइव चैट में किया करो, प्लस जो ऑफलाइन चैट नीचे आप लोग का कमेंट बॉक्स होता है उसमें भी कर दिया करो, और जो लास्ट में आप लोगों से मैं होमवर्क क्वेश्चन पूछता हूँ उसका आंसर भी किया करो, ये एक ही आंसर आया आज की जो क्लास थी उसमें, ओके। चलो क्या बोला गया, अब फोर्स ऑफ फाइव न्यूटन मतलब पांच न्यूटन का बल, ठीक है, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है एक बॉडी का जो वेट दे रखा है नाइन पॉइंट एट न्यूटन, ठीक है, तो वो एक्सेलरेशन बताओ कितना होगा। फॉर एग्जाम्पल एक बॉडी दे रखी है जिसका भार या वेट कितना दे रखा है, नाइन पॉइंट एट न्यूटन दे रखा है, इसमें मैंने फोर्स लगाया इस डायरेक्शन में एफ, जो कि कितना न्यूटन था, पांच न्यूटन बल था, ओके। तो इसमें कुछ त्वरण भी उत्पन्न हुआ होगा, एक्सेलरेशन भी प्रोड्यूस हुआ होगा आप लोगों का, तो वो एक्सेलरेशन को मेरे को बताना है। अगर हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट की जब बात करते हैं तो उसका जो वेट होता है नीचे की तरफ लगता है डाउनवर्ड एम जी, ओके, और एम हम लोग इधर से निकाल लेंगे उसका जो मास होगा क्या आ जाएगा डब्ल्यू बाई जी के इक्वल। डब्ल्यू कितना दे रखा है हम लोग को नाइन पॉइंट एट, जी की वैल्यू होती है नाइन पॉइंट एट, आंसर क्या आ गया आप लोग का वन के जी के इक्वल। अब हम लोगों को पता है फोर्स एफ इक्वल टू होता है M A, acceleration A equal to क्या आ जाएगा एफ बाई एम के इक्वल। अब फोर्स कितना दे रखा है फाइव न्यूटन, मास आप लोग को वन के जी, तो सिंपली एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा आप लोग का फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर के इक्वल। समझ आया कि नहीं? अब मीटर पर सेकंड स्क्वायर में ही पूछा है तो आंसर आप लोग का बी आ जाएगा, ठीक है। देखो कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन आप लोग को डायरेक्ट ऐसे नहीं दिया जाएगा, अब इधर कर दिया जाए आप लोग का सेंटीमीटर, ठीक है, तो क्वेश्चन चेंज हो जाएगा और ऑप्शन भी चेंज कर दिया जाए, ठीक है, मतलब एक ऑप्शन एक्स्ट्रा बढ़ा दिया जाए फाइव हंड्रेड और एक फाइव रखा जाए, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं तो लगभग फोर्टी फाइव परसेंट या फिफ्टी फाइव परसेंट स्टूडेंट फाइव लगा के आएंगे। क्यों? क्योंकि वो चेक ही नहीं करेंगे कि आप लोगों का यूनिट क्या पूछी गई है, ठीक है। ये छोटी छोटी जो चीजें होती हैं उस वजह से आप लोग जो है जो टेन मार्क्स का सेक्शनल कट ऑफ होता है उसको भी क्वालिफाई नहीं कर पाते हो, क्योंकि क्वेश्चन तो आप लोग बहुत सिंपल आ रहे होते हैं जो प्रिपरेशन करके जाता है उसके लिए, ठीक है, जो प्रिपरेशन नहीं कर रहा है उसके लिए क्वेश्चन टफ ही लगेंगे उसे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, third question. In a elevator the weight of object will appear to be less when the lift, ठीक है, एक एलिवेटर दे रखा है, एलिवेटर को हम लोग लिफ्ट भी बोलते हैं, ठीक है। उस लिफ्ट में कोई भी भार रखा हुआ है या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो इसका जो भार है या फिर इसका जो वेट है वो कम कब प्रतीत होगा, मतलब उसका जो भार है वो कम कब होगा। लिफ्ट आप लोग की ऊपर जा रही हो, ठीक है, फर्स्ट कंडीशन क्या दे रखी है, लिफ्ट ऊपर तो सॉरी लिफ्ट आप लोग की नीचे आ रही है, ठीक है, पर जो वेग है वो एक समान दे रखा है। सेकंड क्या बोला है आप लोग का, लिफ्ट जो है आप लोग का ऊपर जा रहा है पर वेग क्या दे रखा है आप लोग को, एक समान वेग दे रखा है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी दे रखी है। लिफ्ट आप लोगों की जो है ऊपर जा रही है पर किसके साथ जा रही है आप लोग की, त्वरण के साथ जा रही है। लिफ्ट आप लोग की ऊपर जा रही है पर किसके साथ जा रही है, रिटार्डेशन के साथ जा रही है, ठीक है। तो चारों कंडीशन आप लोगों को पता चल गई, ओके। जब हम लोग बात करते हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी, हमारे ख्याल में एक चीज आनी चाहिए कि acceleration will be equal to zero, और जब acceleration will be equal to zero तो वेट डब्ल्यू इक्वल टू क्या बचेगा आप लोग का, mg, क्योंकि आप लोगों को पता है W इक्वल टू या तो mg प्लस ma होता है या फिर W इक्वल टू आप लोग का mg माइनस ma होता है। अब ये कब बनता है, जब नीचे आ रही हो लिफ्ट आप लोग के यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ, और ये कब बनता है आप लोगों का, जब लिफ्ट ऊपर जा रही हो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ या फिर चेंजिंग वेलोसिटी के साथ, ओके। इतना समझ आया कि नहीं, ठीक है। बट अगर देखोगे तो आप लोगों को यूनिफॉर्म वेलोसिटी दे रखी है, मतलब जो एक्सेलरेशन होगा वो तो जीरो हो गया। अब केवल क्या एक्ट करेगा, उसका वेट एक्ट करेगा जो कि mg होगा, या तो, अ, वो जो कि डाउनवर्ड एक्ट करेगा। तो दोनों कंडीशन में आप लोगों का जो उसका बाहर होगा वो mg, mg होगा जब यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ ऊपर जाए या नीचे जाए, ओके। अब बात करते हैं goes up with the acceleration. Acceleration के साथ मतलब त्वरण के साथ ऊपर जा रही है। जब त्वरण के साथ ऊपर जाएगी तो सिंपल सी बात है W इक्वल टू क्या आ जाएगा आप लोग का, mg, तो उसका इनिशियल वेट था, जब ऊपर जा रही थी, ठीक है, तो ग्रेविटी की वजह से उस पर फोर्स एक्ट कर रही होगी और वो फोर्स क्या आएगी आप लोगों की, ma आएगी। क्यों? क्योंकि आप लोगों की प्लस होगी, वो प्लस क्यों होगी, क्योंकि वो ऊपर जा रहा है, ठीक है। इसका भी एग्जाम्पल बता देता है, ठीक है, समझ नहीं आया तो देखो फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग लिफ्ट में नहीं बैठे हो तो झूले में तो बैठे होगे, ओके। जब झूले में आप लोग जो है ऊपर जाते हो तो आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग का वेट बढ़ गया, बट जब आप लोग नीचे आ रहे होगे तब आप लोग देखते हो आप लोगों को बहुत हल्का फील होता है कि आप लोग बहुत ज्यादा हल्के हो चुके हो, ठीक है। समझ आया कि नहीं? ट्राई करना अगर आप अभी तक नहीं बैठे हो तो, ओके। अब इधर मैंने बता दिया आप लोगों को कि W equal to M G plus M A, जब लिफ्ट आप लोगों का ऊपर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ M G minus M A, lift नीचे आए आप लोग का यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ, यूनिफॉर्म वेलोसिटी दोनों कंडीशन में W equal to M G, ऊपर जाए या नीचे आए। अब बात करते हैं goes up with the retardation. ऊपर तो जा रही है पर किसके साथ जा रही है, मंदन के साथ जा रही है, और मंदन आप लोगों को पता है एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है वो कैसी हो जाती है, नेगेटिव हो जाती है। तो W इक्वल टू इधर क्या आ जाएगा आप लोग का, mg माइनस के ma। अब इस कंडीशन में भी तो वेट आप लोग का कम हो रहा है, ऊपर तो जा रही है पर किसके साथ, रिटार्डेशन के साथ, तो इसमें आप लोग का वेट क्या करेगा, कम हो जाएगा। आंसर क्या आ गया आप लोग का, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखो इसी टाइप के सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं पर लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ओके। चलो ये क्वेश्चन आप लोगों को प्रीवियसली पूछ लिया गया है, ठीक है, nda में, navy में, airforce तीनों में, ठीक है। ये दो टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है, कैसे कैसे पूछा जाता है बता देता हूं। देखो एक तो इस टाइप से पूछा जाता है म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट के इक्वल, ये किसके बराबर होती है, ये स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होता है, ठीक है।
तो इसका आप लोगों को डायमेंशन और यूनिट दोनों पूछी जा सकती है, ठीक है। तो सी के बराबर होता है। जब हम लोग डायमेंशन की बात करते हैं तो क्या आता है आप लोग का एल टी माइनस वन आता है। ओके, अब इसको ले जाओ ऊपर, ये तो एक क्वेश्चन बन गया आप लोग का। अब इसको सॉल्व करते हैं, ऊपर ले जाओगे तो mu naught epsilon naught will be equal to L minus और टी प्लस। क्यों हो गया? क्योंकि ऊपर ले गए, उल्टा कर दिया, ठीक है। अब हम लोग को रूट हटाना है, mu naught epsilon naught will be equal to क्या आ जाएगा, L minus two T two के इक्वल। अब देख लो कौन सा बनना है आप लोग का, डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चन समझ आ रहे हैं, समझ नहीं आ रहे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में भी अगर क्लियर नहीं हो पा रहे हैं आप लोग के तो telegram channel खुला हुआ है, टेलीग्राम पर फॉलो करो, ठीक है। टेलीग्राम पर आप लोग मेरे से पूछ सकते हो डायरेक्टली, ठीक है। चलो फिफ्थ वाला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। If a unit positive charge is taken from one point to another point and equipotential surface then, अब अगर हम लोग बात करें एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक प्लेस से जब दूसरी प्लेस पर ले जाते हैं तो उसमें कुछ कार्य करना पड़ेगा, इतना पता है कि नहीं। बट जब हम लोग बात करते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस, सर आप लोगों का जो पोटेंशियल है वो क्या दे रखा है, इक्वल दे रखा है, मतलब इक्वल दे रखा है, मतलब पोटेंशियल चेंज नहीं हो रहा है। और पोटेंशियल अगर आप लोग का चेंज नहीं हो रहा है तो W इक्वल टू क्या आ जाएगा आप लोग का, जीरो के इक्वल आ गया। इक्विपोटेंशियल सरफेस पर always work done will be equal to zero, कोई भी वर्क नहीं किया जाता आप लोग का, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया आप लोग का, no work is done. Okay, D option correct हो जाएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, क्या बोला गया है, when the current flow in a circular coil, एक सर्कुलर कॉइल दे रखा है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है जो कि दो गुना कर दिया गया है। अब और क्या बोला गया है, the number of turns of the coil in it is double, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्न्स जो है कॉइल में उनको भी दो गुना कर दिया गया है। तो मैग्नेटिक फील्ड बताना है सेंटर पर क्या होगा। अब देखो हम लोग सर्कुलर कॉइल की जब हम लोग बात करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है ये समझ लो। बी इक्वल टू क्या आता है, म्यू नॉट एन आई बट्टे आर के इक्वल। इधर चेंज किसमें, नंबर ऑफ टर्न्स एंड आप लोग का करंट फ्लो में, तो B is directly proportional to N I के इक्वल हो जाएगा। नंबर ऑफ टर्न्स को कितना कर दिया, दो गुना, करंट को कितना कर दिया, दो गुना, मतलब कि आप लोग का magnetic field B dash equal to क्या आ गया आप लोग का, चार गुना के इक्वल आ जाएगा। आंसर क्या हो गया आप लोग का, फोर टाइम्स, ए ऑप्शन जो आप लोग का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो सेवेंथ क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। The capacity of a parallel plate condenser is five farad, ठीक है। एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दे रखा है या कंडेंसर दे रखा है हम लोगों को, जिसकी जो कैपेसिटी है वो फाइव दे रखी है। When a glass plate is placed between the plate of the conductor, its potential become one by eighth of the original value. मतलब कि जैसे कि एक पैरेलल प्लेट दे रखा है तो दो प्लेट होंगी पैरेलल प्लेट में, इतना पता है कि नहीं। अब इसके बीच में हम लोग क्या कर रहे हैं, एक ग्लास प्लेट को रख देते हैं, ठीक है।
ये ग्लास प्लेट हम लोगों ने इसके बीच में रख दी, तो उसका जो पोटेंशियल है बी डैश क्या हो जाता है, वन बाय एट टाइम्स, मतलब B dash equal to B by eight के इक्वल हो जाता है, which is also equal to B upon K. मतलब के का वैल्यू कितना आ गया इधर आप लोग का एट आ गया आप लोग के पास, ठीक है। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का वैल्यू की समझ नहीं आया हो तो, ठीक है। The value of condenser will be, condenser का आप जो वैल्यू होगा वो क्या हो जाएगा ये आप लोगों से पूछा गया है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इजीली आप लोग कर सकते हो, ठीक है। कुछ आप लोगों को एक्स्ट्रा इसमें करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब जब हम लोग बात करते हैं, दो आप लोगों को एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दे रखा है, ठीक है, तब उसके बीच में हम कोई भी जब dielectric constant sorry dielectric substance को इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, तो उसका जो कैपेसिटी है या फिर कंडक्टेंस है वो क्या कर जाती है, इंक्रीज करेगी हर बार जब भी डाइलेक्ट्रिक हम लोग जो है इंट्रोड्यूस करेंगे between the plate of the parallel plate capacitor. It means जो सी डैश होगा वो क्या आ जाएगा आप लोग का, के सी के इक्वल आ गया, और के का वैल्यू एट, सी का वैल्यू इनिशियल फाइव, आंसर क्या आ गया आप लोग का फोर्टी माइक्रोफेराड। अब माइक्रोफेराड दे रखा तो माइक्रोफेराड, फेराड दे रखा है तो फेराड, इधर फेराड दे रखा तो आंसर फेराड में आएगा, ठीक है। चलो तो डी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा। मैक्सिमम टाइम आप लोग को माइक्रोफेराड में दे रखा होता है, ठीक है। हो सकता है कि आप लोगों को बोला जाए माइक्रोफेराड में दे रखा है और ऑप्शन आप लोगों को फेराड में दे दिया जाए, या फिर फेराड में दे रखा है ऑप्शन आप लोगों को माइक्रोफेराड में दे रखा है, ठीक है। तो ये चीजों का आप लोग ध्यान रखो, यूनिट का बहुत ध्यान रखा करो। एक से दो क्वेश्चन ऐसे फंसते हैं आप लोग यूनिट वाले। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एट्थ वाला question, electric current flow through a parallel circuit of two resistor A and B of two ohm and eight ohm respectively, the ratio of the heat produced in A and B, ठीक है। मतलब ए और बी में जो उत्पन्न ऊष्मा है उसका हम लोग को क्या बताना है, अनुपात बताना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इजीली आप लोग कर सकते हो। एच इक्वल टू क्या होता है आप लोग का, B square T over R के इक्वल, ठीक है। अब बोलोगे ये फॉर्मूला क्यों लगाया, मेरे पास तो ये भी फॉर्मूला है भैया, ये क्यों नहीं लगाया, या फिर ये क्यों नहीं लगाया, ठीक है। तीनों को मैं एक्सप्लेन करूंगा और ढंग से समझना। देखो जब भी आप लोगों को पैरेलल सर्किट दे रखा हो, ठीक है, और उसके साथ क्या दे रखा है आप लोगों को, रेजिस्टेंस दे रखा हो, तो फॉर्मूला ये वाला यूज करेंगे, समझ आएगा। जब भी सीरीज दे रखा हो, ओके, और क्या गिवन है आप लोगों को, रेजिस्टेंस गिवन है, ओके, और करंट आप लोगों को पता है सीरीज में सेम होता है, तो ऑब्वियस सी बात है ये वाला फॉर्मूले के लिए जाओगे, ठीक है। When you have V and you have I, ठीक है, देन डेफिनेटली आप लोग ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे। समझ आ गया कि नहीं, ठीक है। तो हम, हम लोग सिंपली इस फॉर्मूले को यूज कर लेते हैं। तो h इक्वल टू क्या है आप लोग का, b square t over r। अब ये तो कांस्टेंट हो गया क्योंकि पैरेलल दे रखा है, t से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, तो h one sorry h is inversely proportional to r, h one by h two अगर निकालोगे तो r two by r one के इक्वल आ गया। आर टू आप लोग को एट दे रखा, आर वन आप लोग को टू दे रखा, आंसर क्या आ गया आप लोग का फोर रेशियो वन के इक्वल। समझ आया कि नहीं? तो ए ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा। चीजों को समझते चलो, पॉइंट टू पॉइंट समझते चलो। जब आप लोग हंड्रेड mock test हो जाएंगे आप लोगों को फीलिंग आएगा कि पच्चीस बट्टे पच्चीस कर सकते हो, ठीक है।
नाइन्थ वाला क्वेश्चन करो। A copper wire is stretch and increase its length by two percent. एक कॉपर वायर दे रखा है, तांबे का तार दे रखा, खींचा, लंबाई को दो गुना बढ़ा दिया गया, बताओ रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, ठीक है। इसमें कंडीशन बनती है, वो कंडीशन समझ लो। क्या कंडीशन बनती है, आर डैश इक्वल टू बनता है भैया एन स्क्वायर आर के इक्वल, व्हेन लेंथ या लंबाई को इंक्रीज कर दिया जाए, ठीक है, सिंबल लिख देते हैं सो डेट हिंदी और इंग्लिश में ना लिखना पड़े, ठीक है। R dash is equal to N four R, ठीक है। जब डायमीटर क्या कर दिया जाए, डिक्रीज कर दिया जाए, इंक्रीज नहीं डिक्रीज कर दिया जाए, समझ रहे हो कि नहीं, ठीक है। Length increase, R dash will be equal to N square R, diameter decrease, R dash will be N की पावर फोर आर, ओके। और समझो फॉर एग्जाम्पल कि जो डायमीटर है वो आधा कर दिया इस वायर का, ठीक है, मतलब कि D is equal D dash equal to क्या आ जाएगा आप लोगों का डी बाई टू के इक्वल, जो इधर होगा आप लोगों का, ठीक है, उसको हम लोग क्या रखेंगे इधर एन का वैल्यू रखेंगे, तो ये भी मत कर देना N equal to one by two, तब भी गलत हो जाएगा। एन की वैल्यू क्या होगी आप लोगों की, जो नीचे वाली होगी, ठीक है। चलो भैया समझ आ गया कि नहीं, अब इसको सॉल्व करते हैं फटाफट से। अब इसके लिए परसेंटेज के लिए बताता हूं, जब भी आप लोगों को जो है सेवन परसेंट तक, सॉरी एट परसेंट तक आप लोगों को चेंज दे रखा हो, डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चन नहीं करना, इस फॉर्मूले को उठाना है, ठीक है। आर डैश इक्वल टू क्या आ गया आप लोगों का एन स्क्वायर आर, ठीक है। अब एन स्क्वायर दे रखा है और इसका जो पावर है इसको इधर लेके आओ, ठीक है, मतलब मल्टीप्लाई में लेके आओ। अब एन में कितना चेंज है आप लोगों का, टू परसेंट का चेंज है, तो टू परसेंट का चेंज कर दो, आंसर क्या आ गया आप लोग का फोर परसेंट के इक्वल। समझ आया कि नहीं? अगर आप लोग दो परसेंट लेंथ को इंक्रीज कर देते हो रेजिस्टेंस की, ठीक है, या कॉपर वायर की, तो उसका जो रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा आप लोगों का फोर परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। गॉट इट? आंसर क्या आ गया आप लोग का, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समझ नहीं आया हो कमेंट में कमेंट कर सकते हो, दोबारा बता दिया जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर बहुत ही टॉप क्लास क्वेश्चन है। Horizontal range is four times the maximum height attained by the projectile, ठीक है। तो क्या बोला गया है, जो क्षैतिज परास है वो उच्च महत्तम ऊंचाई के चार गुना दे रखा है, ठीक है। तो अब आप लोगों को प्रोजेक्शन एंगल बताना है, ठीक है, जो कॉर्ड बनेगा वो कितना होगा वो बताना है। अगर हम लोग बात करें आर की, तो R will be equal to क्या होता है, U square sine two theta divide में आप लोग का जी के इक्वल। अगर हम लोग बात करें एच की, तो क्या होता है, U square sine square theta बट्टे टू जी के इक्वल। इतना तो आप लोग को फॉर्मूला याद होगा। अब आप लोग फॉर्मूला हटाओगे निकालोगे, ठीक है, सब छोड़ो, क्या करना आप लोग को याद रखना है, R tan theta is equal to four H, या फिर रतन चार है।
समझ आया कि नहीं? र फॉर आर, टन फॉर टेन थीटा, ठीक है, विल बी इक्वल टू चार मतलब फोर, और एच मतलब सॉरी है मतलब एच, समझ आया कि नहीं? मतलब R tan theta will be equal to four H. R will be क्या होगा इधर हॉरिजॉन्टल रेंज या फिर क्षैतिज परास, और एच आप लोग का महत्वतम ऊंचाई या मैक्सिमम हाइट। अब इधर से हम लोगों को कुछ नहीं करना है, हम लोगों को क्या बोला है, हॉरिजॉन्टल रेंज जो चार गुना दे रखी है किसके, मैक्सिमम हाइट के, मतलब कि R will be equal to four H, तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे। टेन थीटा इक्वल टू क्या आ गया आप लोग का वन, मतलब थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा पैंतालीस डिग्री। और इसको जो स्टूडेंट्स होते हैं डायरेक्ट भी याद रखते हैं, जब भी आप लोगों को हॉरिजॉन्टल रेंज चार गुना दे रखी हो मैक्सिमम हाइट के, तो एंगल आप लोग का पैंतालीस डिग्री बनेगा, ठीक है। चलो इलेवेंथ क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्लास को कंप्लीट वॉच किया करो स्टार्टिंग से लास्ट तक, तभी समझ आएगा। ये नहीं कि बीच में एक दो क्वेश्चन देख लिए, काम नहीं चलेगा ऐसे, फिर बोलोगे कि फेल हो गए या फिर नंबर नहीं आए। क्यों नंबर नहीं आए? क्योंकि आप लोग रेगुलर नहीं थे। क्लासेस आप लोग चार पांच मत लो, बट एक क्लास लो उसको ढंग से लो, कंसेप्ट समझो, डीप समझो, कंसेप्ट कहाँ जा रहा है आप लोगों का, समझ आया कि नहीं। For a body of the given mass the graph between the velocity of the body and its linear momentum. जब हम लोग बात करते हैं तो P इक्वल टू क्या होता है, एम बी, बी इधर आप लोग का संवेग, सॉरी P आप लोग का संवेग, B आप लोग का वेग, इसको हम लोग वेलोसिटी भी बोलते हैं, और M आप लोग का द्रव्यमान, ठीक है, इसको हम लोग मास भी बोलते हैं। गॉट इट? इतना समझ आया कि नहीं? अब क्या बोला गया है, गिवन है मास, मतलब मास से कोई लेना देना नहीं है। अब बचा हम लोग का P is directly proportional to B। अब ग्राफ पूछा गया P और B में क्या बनेगा। अब P डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है B के, तो वेलोसिटी को या वेग को इंक्रीज करेंगे तो जो संवेग है किसका, बॉडी का, ठीक है, या फिर किसी पिंड का, ओके, वो क्या करेगा, वो भी इंक्रीज करेगा, किसके साथ, आप लोग का वेलोसिटी वेग के साथ। तो आंसर क्या आएगा, एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। और स्लोप कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव स्लोप होना चाहिए, क्योंकि दोनों की दोनों चीज क्या कर रही हैं, इंक्रीज कर रही हैं। स्लोप देखो क्या होगा, टेन थीटा इक्वल टू आप लोग का y two minus y one divide में आप लोग का x two minus x one. अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, पी को आप लोग एक्स में ले रहे हो या वाई में, और बी को आप लोग एक्स में ले रहे हो या वाई में। दोनों की दोनों चीजें आप लोग की इंक्रीज कर रही है, मतलब कि del y and del x दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं भैया, इंक्रीज कर रहे हैं। सो डेट आप लोग का जो स्लोप है वो भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव वैल्यू नहीं आएगी, ठीक है। आंसर क्या आ गया आप लोग का, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, straight line with positive slope. Most most important question, dimension of electric capacitance. Electric capacitance का डायमेंशन क्या होता है? वेरी इजी क्वेश्चन, बट आप लोग सॉल्व करो फटाफट, ठीक है। चलो करें सॉल्व। चलो तो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन में ज्यादा कुछ है नहीं है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें किसकी, कि Q इक्वल टू होता है CV, इधर से निकाल लो, या फिर E इक्वल टू होता है आप लोगों का one by two C V square, इधर से निकाल लो, ठीक है। और फॉर्मूला भी है यार, C equal to A epsilon naught over D, पर इधर आप लोगों को ये चाहिए, ये थोड़ा सा टिपिकल पड़ जाएगा क्योंकि याद नहीं रहता आप लोगों को, ठीक है। तो फॉर्मूला तो बहुत हजार हैं आप लोग के, किसी भी फॉर्मूले से निकालो, डायमेंशन या यूनिट जो होगी किसी भी क्वांटिटी की वो सेम ही आने वाली है। तो हम लोग पहला फॉर्मूला यूज कर लेंगे फटाफट से। तो C इक्वल टू क्या आ गया आप लोग का, Q ओवर V के इक्वल, ठीक है।
क्यू और बी क्या होता है आप लोग का डब्ल्यू बाई क्यू के इक्वल, और सिंपल कर दिया तो क्यू स्क्वायर बाई डब्ल्यू के इक्वल हो गया। अब क्यू स्क्वायर इधर क्या होगा, ठीक है, ये देखो वही सेम बन गया आप लोग का जो फॉर्मूला होता है, क्या होता है ई इक्वल टू आप लोग का one by two Q square by C के equal, C equal to Q square by, वही सेम बन गया आप लोग का। अब क्यू स्क्वायर क्या होगा, ए स्क्वायर, समझ आया कि नहीं, ठीक है। एंड क्या होगा आप लोग का टी स्क्वायर, ओके, क्योंकि क्यू क्या होता है आप लोग का आई टी के इक्वल, आई का ए होता है डायमेंशन, टी का आप लोग का टी होता है, तो ए टी होता है, तो ए टी का स्क्वायर करोगे ए स्क्वायर टी स्क्वायर हो गया आप लोग का। अब अगर हम लोग वर्क की बात करें तो वर्क का क्या बनता है, M L two T minus two के इक्वल, ठीक है। अब ऊपर ले जाओ तो एम माइनस वन, ठीक है, L minus two, okay, T four and A two. अब देख लो माइनस के बारह प्लस के बयालीस, कहाँ बनना है आप लोगों का, पहले वाले ऑप्शन में, ये ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन में नहीं होता यार, अगर सॉल्व करोगे ढंग से तो इजीली आप लोग क्वेश्चन को कर लोगे, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, तेरह वाला question. N capacitor of equal capacitance are first connected in parallel then in the series. पहले तो हम लोग इसमें कनेक्ट करते हैं समांतर में, फिर हम लोग जो है किस संयोजन में कनेक्ट करते हैं, श्रेणी क्रम में। अब बोला गया दोनों केस में रेशियो बताना है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का, ठीक है। तो पहले किसमें कनेक्ट किया, पैरेलल में, तो सी पैरेलल इक्वल टू क्या आएगा आप लोग का एनसी के इक्वल, और फिर सीरीज में किया तो सी बाय एन के equal. CP by C S will be equal to क्या आएगा, N C by C into N. C से सी काट दो तो CP will be equal to आप लोग का एन स्क्वायर सी एस के इक्वल, या फिर CP by C S will be equal to N square ratio one के इक्वल। अब आप लोगों का मन है जैसे करना चाहते हो वैसे कर लो, ठीक है। तो बी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन, कंफ्यूज मत हुआ करो। अगर सेम कंडीशन आप लोग को रेजिस्टेंस के लिए बनेगी तो क्या होगा आप लोगों का, देखो आर पी इक्वल टू तो आर बाई एन के इक्वल और R S equal to N R के इक्वल, ठीक है। Then R P by R S will be equal to R by N multiply में एन आर के इक्वल, आर से आर कट गया, answer one upon N square के इक्वल। तो आप लोग का जो रेजिस्टेंस में बनेगा वो वन रेशियो एन स्क्वायर होगा, कैपेसिटेंस में बनेगा एन स्क्वायर वन होगा, बट आप लोग को उल्टा भी दिया जा सकता है, पहले सीरीज में फिर पैरेलल में, तो वन रेशियो एन स्क्वायर बनेगा। क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो, क्वेश्चन कैसे भी घुमाया जा सकता है, ठीक है, ये बस आप लोग को याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, क्या बोला गया है, एक a player caught a cricket ball of mass 100 gram moving at the rate of 2 metre per second, ठीक है। एक क्रिकेटर है, ठीक है, एक बल्लेबाज है, वो क्या करता है, एक 100 ग्राम की बॉल है, ठीक है, जो कि मूव कर रही है 2 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, ओके, उसको क्या करता है, कैच करता है। मतलब सिंपल सी बात है, ऐसे कैच करोगे आप लोग या फिर ऐसे कैच करोगे आप लोग, ठीक है। हमेशा आप लोग देखोगे, ठीक है, जो प्लेयर होता है उस बॉल को कैच करने के लिए या तो हाथ ऐसे करेगा पीछे ले जाएगा या फिर पीछे ले जाता है। कभी भी आप लोगों ने ऐसे नहीं दे रखा होगा कि एक साथ लेके और उसको कैच कर ले, ठीक है। अगर कर भी लेता है कैच तो मोस्ट ऑफ द कंडीशन, अगर 90% कंडीशन माने तो उसके हाथ में लग जाती है। क्यों लग जाती है? क्योंकि जो बॉल है वो भी तो फोर्स डालेगी उसके हाथ के ऊपर, तो इसलिए उस हाथ को वो क्या करता है, पीछे लेता है। और पीछे जब हाथ को लेता है तो वही ये आप लोग को टाइम दे रखा है पॉइंट वन सेकंड, ठीक है। तो पॉइंट वन सेकंड लगी उसको ऐसे लुपने में, ठीक है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कैच करने में बॉल को, मतलब जो डेल टी है वो क्या दे रखा है, पॉइंट वन सेकंड दे रखा है आप लोग को, ठीक है। अब इधर इंपल्स तो पूछा नहीं गया है, ठीक है, क्योंकि इंपल्स को डिक्रीज करने के लिए वो हाथ को पीछे ले जाता है। हम लोग को फोर्स पूछा गया तो एफ इक्वल टू क्या आएगा आप लोग का, डीपी बाय डी टी के। ओके, मास कितना दे रखा है हम लोग को, हंड्रेड ग्राम केजी में डिवाइड आप लोग चेंज करोगे तो डिवाइड बाय थाउजेंड, ठीक है। एंड बी का जो वैल्यू है आप लोग का टू दे रखा है, डेल टी का वैल्यू आप लोग को पॉइंट वन दे रखा है, पॉइंट हटा दो, जीरो इधर आ गया तो वन थाउजेंड, वन थाउजेंड कट गया, आंसर क्या आ गया आप लोग का टू न्यूटन के इक्वल। तो सिंपली आप लोग का जो आंसर हो जाएगा वो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नहीं समझ आया, चलो और एक्सप्लेन करते हैं। एफ इक्वल टू क्या आएगा आप लोग का डी, इधर आप लोग का एम बी, नीचे आप लोग का डी टी। सिंपली क्या आ गया, अब एम आप लोग क्या करोगे भैया, कॉमन ले लोगे क्योंकि एम तो चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, और D B by D T के इक्वल, लो भैया लगा दो डायरेक्ट, ठीक है। लो एक और बता देते हैं, एम बी, ठीक है, sorry M N B by T, ठीक है, या फिर आप लोग डायरेक्ट भी लिख सकते हो M B capital N, N by T, ठीक है। जब आप लोगों को number of balls, number of bullet वगैरह निकालनी होती है तो फॉर्मूला सारे आप लोगों को बता दिए जितने बनते हैं फोर्स के आप लोग के, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। ओके, पंद्रह वाला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। Relaxation time in conductor, conductor में जो रिलैक्सेशन टाइम होता है वो आप लोग को बताना है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा रो या फिर resistance R always inversely proportional to tau. Tau क्या है, रिलैक्सेशन टाइम, श्रांति काल होता है, ठीक है। और आप लोगों को पता है जब भी हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं कंडक्टर में तो टाउ का वैल्यू क्या करता है भैया, डिक्रीज करता है। तभी तो रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता, रेजिस्टेंस प्रतिरोध कंडक्टर मतलब चालक का क्या करता है, इंक्रीज करता है टेम्परेचर बढ़ाने पर। ओके, आंसर क्या आ गया आप लोगों का, decrease with increase in temperature. क्या है ये रिलैक्सेशन टाइम, क्योंकि रिलैक्सेशन टाइम क्या करता है, टेम्परेचर के साथ घट जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, सोलह वाला क्वेश्चन करो, ठीक है। अब इधर मैं आप लोग को एक करेक्शन करा देता हूँ, सेकंड ऑप्शन में टेन पावर नाइन कर लेना इधर, ठीक है, टेन पावर नाइन। बाकी आप लोग को करेक्शन मिल जाएगा पीडीएफ जब फाइनल मिलेगी। Okay, When a charge of 5 into 10 to the power minus 6 coulomb exert a force of 2.5 into 10 to the power 4 Newton, the value of the electric field. इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग ये मान सकते हो हर बार आता है, हर बार, ठीक है।
एक ना एक सेट आप लोग को ऐसा मिलेगा जिसमें ये क्वेश्चन मिलेगा आप लोगों को। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, क्वेश्चन ही करना है क्वेश्चन में, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड या फिर हम लोग बोल सकते हैं विद्युत क्षेत्र निकालना है, इक्वल टू आप लोग का बल बट्टे किसके इक्वल होता है, आवेश या फोर्स ओवर आप लोग का चार्ज के इक्वल। फोर्स कितना दे रखा है 2.5 point five into ten power four के इक्वल, और चार्ज कितना दे रखा है, आवेश कितना दे रखा है five into ten power minus six के इक्वल। डिवाइड करो, पॉइंट फाइव टाइम चला गया, इसको ऊपर ले जाओ तो सिंपली क्या आ गया पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई में टेन पावर टेन। सो ये किसके इक्वल लिख सकते हो, five into ten power nine के इक्वल। क्यों कर दिया, क्योंकि पॉइंट हटाया और इधर से जीरो एक कम हो गया। आंसर क्या आ गया आप लोग का, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। If the applied force is double then the coefficient of friction. अगर मैं अप्लाइड फोर्स को दो गुना कर दूं तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पर क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। सिंपल सी बात है, स्मॉल एफ इक्वल टू क्या होता है आप लोग का, म्यू एम जी के इक्वल, या फिर small F is directly proportional to mu, F is directly proportional to mu naught, ठीक है। जो कैपिटल एफ है वो तो आप लोग का अप्लाइड फोर्स है, और जो एफ है वो आप लोग का क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स है। चलो एग्जांपल करते हैं। ये ब्लॉक है, इस पर मैंने फोर्स एफ लगाया, ठीक है, एंड एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में हुआ, तो इस पर जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है। बट इसके नीचे एक सरफेस भी है और ये ब्लॉक है, ब्लॉक और सरफेस के बीच में आप लोगों का घर्षण होगा, ठीक है। उसका घर्षण गुणांक जो होगा या फिर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो होगा वो क्या होगा आप लोग का, म्यू होगा। समझ आ गया कि नहीं, ठीक है। वो किसकी वजह से, आप लोगों का फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से। तो जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल म्यू है। अब अगर हम लोग बात करें तो अप्लाइड फोर्स को अगर मैं दो गुना कर दूं तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। वो किस पर डिपेंड कर रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स पर डिपेंड कर रहा है। आंसर क्या आ गया आप लोग का, बी द सेम, ठीक है, बी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा। चलो एटीन्थ वाला क्वेश्चन करते हैं। If the momentum are similar for a light and the heavy body then, एक लाइट बॉडी दे रखी है, एक हैवी बॉडी दे रखी है, दोनों के लिए मोमेंटम आप लोग को समान दे रखा है, तो ये बताना आप लोगों को कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। मोमेंटम संवेग होता है, लाइट बॉडी हल्की हल्की निकाय, ठीक है, या फिर हल्के पिंड, ठीक है, और हैवी बॉडी मतलब भारी पिंड। बाकी आप लोगों को क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखे होते हैं, तो एक्सप्लेनेशन अगर मैं इंग्लिश में ओनली कर रहा हूँ, ठीक है, तो उन चीजों का कर रहा हूँ जो चीजें आप लोगों को समझ नहीं आएंगी, ठीक है। बाकी जो सॉरी जो चीजें आप लोगों को बहुत सिंपल है, समझ आती हैं, ठीक है, जो आप लोग करते हो, जो चीजें आप लोगों को समझ नहीं आती है उनको दोनों में मैं एक्सप्लेन करता जा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को सीरीज अच्छा खासा मिल रहा है, अच्छी खासी एक्सप्लेनेशन मिल रही है, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो बन रहे हैं सेम फॉर्मूले से, सेम कंसेप्ट से, वो भी बताए जा रहे हैं आप लोगों को, ठीक है। बेस्ट सीरीज है, कंप्लीट देखना, ठीक है। हंड्रेड mock test कर लोगे, twenty five out of twenty five पक्के हैं आप लोगों के। चलो करें अब इसको। तो देखो मोमेंटम आप लोग को सेम दे रखा है, काइनेटिक एनर्जी की बात है, तो के इक्वल टू क्या होता है आप लोग का, P square over two M के इक्वल। ये कोर्स, ये जो आप लोगों का फॉर्मूला है, ठीक है, ये भैया मिस मत किया करो, इसका क्वेश्चन बनना तय है आप लोगों के पेपर में, ठीक है। चलो करते हैं फटाफट से। तो K is directly proportional to P square, upon two M, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें तो मोमेंटम दोनों के क्या दे रखे हैं, सिमिलर समान दे रखे हैं मोमेंटम, जो संवेग है वो समान दे रखा है दोनों के लिए। तो kinetic energy is inversely proportional to mass, ठीक है। अब इस इधर से क्या पता चल गया, जिसका मास ज्यादा होगा काइनेटिक एनर्जी कम, और जिसका मास या द्रव्यमान कम होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी गति ऊर्जा ज्यादा होगी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का, kinetic energy of heavy body will be less. क्यों? क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल दे रखा है मास के काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो बी ऑप्शन आप लोग का जो है करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। आ गया ना, सेम क्वेश्चन आया, कल कराया था, ठीक है। एक क्लोज पृष्ठ में चार्ज क्यू दे रखा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स टोटल कितना निकलेगा ये पूछा गया था, ठीक है। चलो ये आप लोग का एक क्यूब दे रखा है, ठीक है, ये मेरा क्यूब हो गया। अब क्या बोला है आप लोग का, चार्ज क्यू या फिर आवेश क्यू घन के सेंटर पर, ठीक है, या फिर केंद्र पर रखा हुआ है, साइड ए है उसकी, इसकी साइड कितनी दे रखी है ए, इसके सेंटर पर चार्ज क्यू दे रखा है, ठीक है। अब electric flux on one of its face, उसके एक फेस पर जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा, अब फेज की जब हम लोग बात करते हैं तो ये फेज है आप लोग का, ये फेज है आप लोग का, ठीक है, नीचे वाला फेज है, पीछे वाला है, बगल वाला है, टोटल कितने फेज होते हैं आप लोग का, छह होते हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला था, बंद पृष्ठ से इलेक्ट्रिक फ्लक्स जब भी निकालना है, total charge Q upon epsilon naught, ये हो गया आप लोगों का total flux of the cube. But जब आप लोगों को पूछा जाए एक फेस से निकलने वाला, ये तो टोटल जो निकल रहा है वो है, ठीक है, एक फेस से जो निकलेगा वो क्या होगा, ठीक है, तो चार्ज कितना हो गया आप लोगों का, क्यू बाय सिक्स हो गया, ठीक है। इधर क्या आ गया एप्सिलॉन नॉट, मतलब Q equal, phi equal to क्या आ गया, Q upon six epsilon naught के इक्वल। तो आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इधर ही आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन आता है, वैसे मैं लास्ट में देता था पर मैं आज आप लोगों को पहले दे रहा हूं। जो कॉर्नर होते हैं, ठीक है, कॉर्नर्स होते हैं किसके, क्यूब के, ठीक है। बताओ भैया, जो आप लोगों का एक कॉर्नर से जो आप लोगों का इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेगा या विद्युत फ्लक्स निकलेगा आप लोगों का, वो कितना होगा, ठीक है। ऑप्शन मैं आप लोग को नहीं दे रहा हूं, वो आप लोग कमेंट कर सकते हो, क्योंकि बिना ऑप्शन के भी आप लोगों को पता होना चाहिए चीजें, ठीक है। फटाफट से कमेंट करेंगे सब लोग, और कमेंट मेरे को सबका चाहिए जितने लोग जो है इस क्लास को देखेंगे, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है। और मैं आज नहीं बताऊंगा इसका आंसर, कल जब क्लास लेंगे तब बताएंगे, ठीक है। चलो समझ आ गया कि नहीं, आगे चलते हैं फटाफट से। बीस वाला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका, which of the following is more elastic. जब हम लोग इलास्टिक की बात कर रहे हैं, जितना ज्यादा ठोस होगा, ठीक है, उतना ज्यादा इलास्टिक होगा वो मटेरियल। ओके, आंसर क्या आ गया आप लोग का, स्टील, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी आप लोग का बनता है, ठीक है।
चलो 21 वाला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, फ्रिक्शनल फोर्स ऑलवेज एक्ट। अब इसको गलत मत कर देना, कल क्वेश्चन कराया तब भी बताया फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है, आज क्वेश्चन अभी कराया तब भी बताया, और फिर से एक और क्वेश्चन आ गया फ्रिक्शनल फोर्स का। तो मैंने कितनी बार बोला अप्लाइड फोर्स के क्या लगती है आप लोगों की अपोजिट डायरेक्शन में, या फिर बोल सकते हैं उसके मोशन के, ऑब्जेक्ट के मोशन के अगेंस्ट आप लोगों का फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। वो क्या करता है, उस मोशन का अपोज करता है, ठीक है, मतलब मोशन ना होने की प्रतिक्रिया को हम लोग फ्रिक्शनल फोर्स कहते हैं, या फिर मोशन को ना होने की प्रतिक्रिया को, सॉरी क्रिया को, ठीक है। चलो भैया, तो आंसर क्या आ गया आप लोग का, against the direction of motion, गति की दिशा के विरुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। अब देखो कल मैंने क्वेश्चन क्या कराया था आप लोग को कि मोमेंटम आप लोग को निकालना था, काइनेटिक एनर्जी की बिनती। अब मोमेंटम के मैंने काइनेटिक एनर्जी निकालो, क्वेश्चन अच्छा है कि नहीं, ठीक है। तो इसके लिए भैया शॉर्ट ट्रैक हम लोगों के पास रेडी रहता है, कैसे रेडी रहता है निकालते हैं। पी वन इनिशियल क्या होगा, हंड्रेड परसेंट, कितना बढ़ा दिया गया टेन परसेंट, तो पी टू कितना हो गया आप लोग का एक सौ दस परसेंट, ठीक है। अब आप लोगों को काइनेटिक एनर्जी का चेंज निकालना है, तो क्या करोगे, P two square minus P one square, but direct नहीं करना है आप लोगों को, जितने जीरो काट पा रहे हो उतने काट दो पहले। ये काट दिया एक जीरो एक जीरो, इधर टेन बचा, इधर इलेवन बचा, इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, आंसर क्या आ गया आप लोग का इक्कीस परसेंट के इक्वल, ठीक है। तो इधर सिंपली जो हम लोग का आंसर हो जाएगा वो इक्कीस परसेंट हो जाएगा अगर हम लोग टेन परसेंट मोमेंटम को इंक्रीज कर देते हैं तो। तो सी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट होने वाला है। अब और एक्सप्लेन करें इस क्वेश्चन को, ठीक है, और करते हैं भैया। देखो के इक्वल टू क्या होता है आप लोग का पी स्क्वायर होता है, ये आप लोग को पता होगा। इधर मेरे को काइनेटिक एनर्जी निकालना है तो हम लोग को पी से ही लेना देना है, तो के इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, पी स्क्वायर के इक्वल हो गया। ओके, समझ आया कि नहीं, ठीक है। अब हम लोग को क्या गिवन है इधर हंड्रेड परसेंट, इधर हम लोग को क्या गिवन है आप लोग का एक सौ दस परसेंट गिवन है। ओके, तो अगर हम लोग जो है पी वन की बात करें तो इसका स्क्वायर करो, इतना समझ आया कि नहीं। और पी टू की बात कर रहे हैं तो भैया इसका स्क्वायर करो, इतना भी समझ आया कि नहीं, ठीक है। अब फिर क्या करोगे आप लोग, परसेंटेज निकालोगे, ठीक है, या फिर आप लोग ऐसा करो परसेंटेज मत निकालो, सीधे क्या करेंगे हम लोग पी लिख देंगे और इसको जो है हम लोग वन पॉइंट वन पी लिख देंगे, ठीक है। ये ज्यादा सिंपल पड़ेगा आप लोग को। अब इसका भैया स्क्वायर कर दो, ठीक है, और माइनस ये कर दो और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो, तो आप लोग का टोटल जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो आएगी, और जब आप लोग माइनस हंड्रेड कर दोगे तो आप लोग का चेंज आ जाएगा। समझ आ गया कि नहीं? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नहीं करना है क्वेश्चन में, ठीक है, बहुत ही ज्यादा ईजी क्वेश्चन है। आगे चलें हम, चलो भैया जो मैंने ट्रिक बताई है उससे करोगे तो आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होगा, और आप लोग, आप लोग जो है ट्रेडिशनल मेथड से जाओगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आप लोगों को हो जाएगा, ठीक है। When a bullet is fired with the shotgun, एक मेरे को शॉटगन दे रखी है, अब शॉटगन आप लोगों ने पबजी में बहुत यूज करी होगी, ठीक है, मैक्सिमम ऑफ यू खेल रहे होंगे पबजी अभी, आ चुका है दोबारा, ठीक है। तो शॉर्ट गन उसमें यूज करी है, ओके, उसमें कैसे मारते हो, धाड़ मारते हो कि नहीं, you can reduce this speed by, ठीक है। अब शॉर्ट गन से एक बुलेट को फायर किया जाता है। अब हम लोग गन को फायर नहीं करेंगे, हम लोग बुलेट को फायर करेंगे, ठीक है। तो बुलेट लिख देते हैं, एक गोली को उससे दागा जाता है, ठीक है। अब गोली शॉर्ट गन से आप लोग की निकल रही है तो उसकी जो स्पीड है उसको मैं रिड्यूस कैसे कर सकता हूँ। तो इधर देखो दो कंडीशन बनती है आप लोग की, अब कंडीशन भी बता देते हैं। ये गन है, इसका मास मैंने कैपिटल एम मान लिया, ये बुलेट है, इसका मास मैंने स्मॉल एम मान लिया। अब ये जो वेलोसिटी के साथ जा रही है वो बी है, ठीक है, और ये जो है पीछे रिकॉइल करेगी, पीछे। अब मैं सिंपल सी बात है, जब मैं गोली मारूँगा तो पीछे आप लोगों का जो है हाथ जाएगा, ठीक है। अब भैया एक्शन पर मत जाना, मुँह से निकलता ही है, ठीक है, गोली जब हम चलाते हैं, ओके। <laughs> चलो तो सिंपली गोली जब मैंने ऐसे चलाया आगे की तरफ तो मैं पीछे को झटका लूँगा, जो झटका मैंने लिया वो उसको बोलते हैं रिकॉइल, और जो रिकॉइल है उसको मुझे कम करना है, उसको क्या करना है भैया, कम करना है, ठीक है। तो ये बताना है कैसे कम कर सकता हूं मैं, ओके। तो सिंपल सी बात है, बी और एम इज इक्वल टू क्या आ जाएगा आप लोगों का, स्मॉल एम स्मॉल बी, मतलब कि capital B is equal to small M small B divide में आप लोगों का कैपिटल एम, ठीक है। अगर मैं इस शॉर्ट गन को क्या कर देता हूं, भारी कर देता हूं, तो आप लोग का कैपिटल बी कम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। कैपिटल बी क्या हो रहा है आप लोग का, कम हो रहा है। तो शॉर्ट गन को अगर हम लोग भारी कर देंगे तो ऑटोमेटिकली जो रिकॉइल वेलोसिटी होगी, ठीक है, या रिकॉइल स्पीड होगी उसकी, वो क्या हो जाएगी आप लोग की, कम हो जाएगी। तो ये ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, ठीक है। जो चीजें समझ नहीं आया करें पूछ लिया करो, ठीक है। अब बोलते हैं प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया। तो प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया आप लोगों को पता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में उसमें भी है, कोई मोशन में उसमें भी होता है, हर ऑब्जेक्ट में आप लोगों का प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया मतलब जड़त्व का जो गुण है वो पाया जाता है। तो आंसर क्या आ गया आप लोगों का, इज इन एवरी ऑब्जेक्ट, प्रत्येक वस्तु में होता है, ठीक है। अब देखो, अब आप लोग कंफ्यूज हो रहे हुए, इज इन एनी ऑब्जेक्ट किसी वस्तु में होता है, किसी वस्तु का मतलब आप लोग का सारी नहीं, कुछ वस्तु, या फिर आप लोग नेगेटिव सेंस में बोला जा रहा है एनी। अब आप लोग इंग्लिश में पढ़ते होगे एनी हमेशा किस सेंस में लिया जाता है, नेगेटिव सेंस में लिया जाता है, ठीक है। तो सारी नहीं है एनी का मतलब, ओके। चलो भैया अंतिम क्वेश्चन करते हैं आज की क्लास का, और इसके साथ क्लास भी ओवर करेंगे हम लोग। A ball is projected at a 60 degree angle from the horizontal from the top of a tower, ठीक है। अब ये टावर का टॉप दे रखा है, इधर से मैं 60 डिग्री के कोण पर एक बॉल को फेंक देता हूँ, ठीक है। तो वर्टिकल कंपोनेंट बताना है वेलोसिटी का क्या होगा, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, अब मैं एक बॉल लिया मैंने, ठीक है, टावर से मैंने फेंका, अब वो मोशन कैसा करेगा, प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, ठीक है। माइक ही ऊपर चला गया, कैसा आप लोग का मोशन करेगा, एक प्रोजेक्ट, प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा आप लोगों का, ठीक है। और प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा तो कुछ इस प्रकार कंडीशन बन रही होगी आप लोगों की, ठीक है। और प्रोजेक्टाइल मोशन में पता है आप लोगों का at maximum height the vertical component क्या, अरे भैया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, एक और होमवर्क क्वेश्चन पूछ लूं मैं, ठीक है, एक पूछ लिया, एक और बताओ, ओके बता देना। देखो जिस नंबर पे मैंने पूछा था वो नंबर लिख के बता देना आप लोग आंसर, ठीक है। जैसे 25 पे पूछ रहा हूँ, एक साथ मैं 17 पे पूछा था आप लोगों को, ठीक है। तो मैं पूछूंगा आप लोगों से एट मैक्सिमम हाइट, महत्वतम ऊंचाई में, ठीक है, जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है, क्षैतिज घटक होता है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मतलब कि क्षैतिज घटक ऑफ वेलोसिटी या फिर वेग, वेग का जो क्षैतिज घटक होता है वो आप लोगों को बताना है वो कितना होगा मैक्सिमम हाइट पर। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों को, ठीक है, इसलिए पूछा जा रहा है। और भी क्वेश्चन बन रहे हैं पर कई और क्लास में पूछेंगे, ठीक है, या फिर ऑलरेडी आप लोगों को मिल चुके होंगे। ये क्वेश्चन आप लोगों को आगे मिलेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। ये ले रहे हो कि मैं पूछ रहा हूं तो भैया आगे क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, क्वेश्चन आएंगे ये, ठीक है, पर पहले ही पूछे जा रहे हैं सो डैट आप लोग और ज्यादा मतलब कि एक्यूरेसी अपनी बढ़ाओ, दिमाग को चलाना स्टार्ट करो, फिजिक्स में दिमाग चलाना होता है, ठीक है। चलो क्वेश्चन का आंसर बता देते हैं फिर। देखो सिंपल सी बात है, आप लोगों को पता है कि इधर से अगर मैं कोई भी ऑब्जेक्ट को फेंक रहा हूँ हॉरिजॉन्टली, ठीक है, सॉरी वर्टिकली, ठीक है, तो प्रोजेक्टाइल मोशन वो जो है कंप्लीट करेगा और प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा कंप्लीट, तो जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा बी वाई, ठीक है, वो पहले क्या करता है आप लोगों का डिक्रीज करता है, कहां तक डिक्रीज करता है, मैक्सिमम हाइट तक पहुंचने पर, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, किसी भी ऑब्जेक्ट को मैं फेंक रहा हूं तो उसकी वेलोसिटी डिक्रीज करेगी तभी तो जाके एक पॉइंट पर रुक जाएगा, फिर नीचे आना स्टार्ट करेगा, ठीक है। मतलब कि इस पॉइंट पर आप लोगों का जो मैक्सिमम हाइट है उधर क्या होता है भैया, जीरो होता है। क्या आप लोगों का वर्टिकल कंपोनेंट। अब मैंने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट पूछा है, वो बताना है आप लोगों को, किस किधर आप लोगों को बताना है, मैक्सिमम हाइट पर बताना है, ठीक है। तो वर्टिकल कंपोनेंट मैक्सिमम हाइट पर जीरो हो गया, फिर उसके बाद क्या करेगा आप लोग का वी वाई जो है वो फिर से इंक्रीज करना स्टार्ट करेगा। इधर क्या कर रहा था, डिक्रीज कर रहा था, ठीक है, इंक्रीज नहीं डिक्रीज। तो जब मैक्सिमम हाइट पर जा रहा होगा तो डिक्रीज करेगा, मैक्सिमम हाइट पर जीरो हो जाएगा, फिर जब नीचे आना स्टार्ट करेगा फिर से आप लोग का वर्टिकल कंपोनेंट इंक्रीज करना स्टार्ट कर देगा। तो क्या होगा भैया आंसर, देख लो भैया, डिक्रीज फर्स्ट, पहले तो डिक्रीज कर रहा है, फिर आप लोग का इंक्रीज कर रहा है, पहले घटता है फिर आप लोग का क्या करता है, बढ़ जाता है। इसी के साथ 25 क्वेश्चन कर रखे हैं, ठीक है। क्लास कैसा लगा, ठीक है, क्लास कैसा लगा, मजे आए क्लास में, ठीक है। तो पहले तो क्लास को लाइक करना, लाइक टारगेट देखो 100 लाइक का कर दिया करो, कल की क्लास में भी नहीं हुए, अगर नहीं किए तो जाके कर दो एक बार, ठीक है, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट करो क्लास कैसा लगा, ठीक है, कुछ इनोवेशन करना है क्लास में, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा बताना है आप लोगों को, ठीक है, तो वो आप लोग बता सकते हो। कुछ एक्स्ट्रा अगर कोई भी मेरे को एक्स्ट्रा एडअप करना चाहिए इसमें कि नहीं करना चाहिए, ठीक है।
बाकी जो दो क्वेश्चन होमवर्क क्वेश्चन पूछे गए उनके मेरे को आंसर चाहिए हर एक स्टूडेंट से, क्योंकि जब आप लोग पार्टिसिपेट करोगे तभी मजा आएगा। गलत होगा ना, जब मैं सही बताऊंगा कल तब मजा आएगा, ठीक है। या फिर आप लोग ढूंढने की कोशिश करोगे घर पर, ठीक है, जब घर पे बैठे होगे आप लोग और किताब खोलोगे तो उसमें ढूंढने की कोशिश करोगे आप लोगों का ये क्वेश्चन पूछा था सर ने, प्रोजेक्टाइल से था, किस टॉपिक से है, ठीक है, कैसे मिलेगा मेरे को आंसर, ठीक है, दिमाग चलाओगे, गॉट इट, इसलिए होमवर्क क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी आप लोग जो है कमेंट कर सकते हो अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है, ठीक है, कमेंट कर दो, तीन चार आप लोगों को कमेंट करना है। पहला कमेंट करो क्लास कैसा लग रहा है आप लोगों को, सेकंड कमेंट आप लोगों को दोनों होमवर्क क्वेश्चन होने, और थर्ड कमेंट जो है आप लोगों का कोई भी अगर डाउट है तो वो डाउट आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। बाकी आप लोग telegram channel को ज्वाइन कर लेना, स्टार्टिंग में मैंने बताया कैसे telegram channel ज्वाइन करना, आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट सर्च करोगे defence competition point तब भी मिल जाएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, क्योंकि नेक्स्ट जो अपकमिंग वीडियोस हैं या अपकमिंग क्लासेस हैं आप लोग की, वो इसी telegram channel पर आप लोग को मिलने वाली है, सॉरी इसी यूट्यूब चैनल पर आप लोग को मिलने वाली है। बाकी अगर हम लोग इस क्लास की पीडीएफ की बात करते हैं तो वो आप लोग को ऑब्वियसली telegram channel पर फॉरवर्ड कर दी जाएगी। करेक्ट आप लोग को सेवन ए एम पर जब आप लोग क्लास देख लोगे, आफ्टर नाइन ए एम आप लोगों को क्लास मिल जाएगा, सॉरी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा इस क्लास का, ठीक है। तो इसका चिंता मत किया करो, पीडीएफ रेगुलर आप लोगों को फॉरवर्ड की जाएगी, क्लास रेगुलर आएगी। सौ दिन मैंने बोल दिया है, सौ दिन में आप लोग का एक भी दिन छुट्टी नहीं करने दूंगा मैं आप लोगों को, ठीक है ना, मैं खुद करूंगा, गॉट इट। बाकी हम लोग और भी क्लासेस स्टार्ट करेंगे जल्द, शायद हम लोग और भी टीचर लेके आए, ठीक है, तो वो भी मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। टीचर जो आएंगे वो आप लोगों को बेस्ट टीचर मिलेंगे, जो ऑलरेडी पेपर दे चुके हैं, उनके पास वेल सेटल्ड एक्सपीरियंस है आप लोगों के पेपर देने का उन्हें, ठीक है, एंड पढ़ाने का भी एक्सपीरियंस है, गॉट इट। बाकी आप लोग जो है इस चैनल से जुड़े रहो और जितना हो सकता है उतना शेयर करो इस चैनल को, ठीक है, सो डैट आप लोग जो मैक्सिमम स्टूडेंट क्लास में आओ और हम लोग जो है इस क्लास को लाइव स्टार्ट कर सकें, ठीक है। अभी ऑफलाइन इसलिए दे रहा हूँ, एक तो बच्चे कम है, ठीक है, और सेकंड कंडीशन ये आप जब हम लोग ऑनलाइन पढ़ते हैं तो उसमें कुछ टाइम एक्स्ट्रा भी लग जाता है, ठीक है। इसमें हम लोग जो है पर्टिकुलरली हर क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, इसमें कुछ एक्स्ट्रा हम लोग बात नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं अभी आप लोगों को ऑफलाइन दे रहा हूँ, हो सकता है इन्हें ऑनलाइन कर दूं व्हेन आप लोगों का, जब मैं आप लोग इसकी स्ट्रीमिंग होती है एट सेवन ए एम, उधर आप लोगों के नंबर ऑफ स्टूडेंट इंक्रीज होते हैं, लगभग उधर हंड्रेड हो जाते हैं, ठीक है। तब हम लोग सोचेंगे कि ऑनलाइन कर दें, क्योंकि हंड्रेड स्टूडेंट अच्छे खासे होते हैं, उसमें हम लोग ऑनलाइन करेंगे तो आप लोगों के जो डाउट है उनको भी साथ के साथ क्लियर कर दिया जाया करेगा, ठीक है। अभी आप लोग के अगर कोई डाउट होता है उसको टेलीग्राम पर पूछो, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट सर्च करोगे तभी मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को जितना हो सकता है उतना शेयर करो, इस सीरीज को जितना हो सकता है उतना शेयर करो, क्योंकि आप लोग अपना ही फायदा मत देखो, ठीक है, दूसरे का भी फायदा करवाओ। जब हम लोग दूसरे का सोचते हैं, फायदा कराने का सोचते हैं, तो अपना ज्यादा फायदा होता है, गॉट इट, समझ आया कि नहीं। तो बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में या नेक्स्ट किसी वीडियो में। बाकी आप लोग बीच बीच में आप लोग को मोटिवेशनल वीडियो मिलती रहा करेंगी। क्या गलती आप लोगों को पेपर में नहीं करनी चाहिए, ठीक है, जो आप लोग अभी कर रहे हो, सो डैट आप लोग हर बार जो है फिजिक्स क्वालिफाई नहीं कर पा रहे या मैथ क्वालिफाई नहीं कर पा रहे या मैथ नहीं, आप इंग्लिश नहीं कर पा रहे हो या फिर ओवरऑल आप लोग क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो सारी चीजों की स्ट्रेटजी आप लोगों को मिलती रहेंगी बीच में, ठीक है। और ये क्लास आप लोगों को रेगुलर सेवन एम पर मिलती रहेगी। बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।